परवार नाडों बिछणंतों बाद माता गुजरका और जी ते छोटे सहव जादे सब तो पहला किते रुके गंगू पापी उन्हानू कि मिलेया ते रास्ते विच गंगू पापी ने उस रात उन्हाना नाड की पाप कीता ते उन्हानू दूसरी रात होकर क्यों ले के गया पहली रात उन्ना नू ठंड वेच ही कट्टन नी क्यों मजबूर कीता। गंगू पापी दी बनाई होई केडी जोजना फेल होगी ते सहब जाद्यानू किस तरह उसने मुरिंडे कोत वाली तक पहंचाया। इस वीडियो दे राही एसावत्यास बारे जानागे कि कीस तरह बिछोडे तो वाद ते कोत वाली पहुंचन तक दा सफर छोटे सहब जाद्याने किन्ना कठन्याईया दे वेच बतीत कीता। वाहिगुर जी का खाल सा वाहिगुर जी की फते हुन जान दे हाँ इस विडियो दे पूरे अत्यास वारे जीस तरह आसी जान दे हाँ के छे पोधी शामनू गुरु गुविंद पात्शा जी ने अपने सिंगा ते अपने प्रवार दे समेत अनांधपुर सहवदा किला संगत जी जेकर तुसी उस देन विचोड़े तो पहला अनांधपुर सहवदे किले विच की कुछ होया गुरु पात्शा उस देन किथे किथे गए ते अनांधपुर सहवदे किले विच सारे समानू किस तरह संबाड़े आ गया इस सारा त्यास जानना चाहुं दे हूँ ता सारसा नदी ते परवार बिछड़ गया, परवार ते नहीं सियां विच बिछड़ गया, ते माता गुजर कौर जी छोटे सहब जाद्यां दे नाल, सारसा नदी नू पार ना कार सके, इस कारणू हो, सारसा दे किनारे किनारे चल दे हो, अग्गे नू वदन लगे, छोटे 8 किलो मीटर दी दूरी तै कार्ण तो बाद शाम दा समा हो जान दा ते माता गुजरकौर जी ते छोटे सहब जादियां दे सारसा दे पाणी दे कार्ण ओना दे कपड़े पे जिके गिले हो चुके सान इननी ठंड वेच गिले कपड़े नाल तोरदे तोरदे माता गुजरकौर जी सहब जादियां समेथ एक चौपड़ी दे अगगे पहुंचे उस चौपड़ी चक्टेरा नाम कपिंड विच बनी होई सी जित्थे माता गुजरकौर जी राम कार्ण दे ले रुके ते ज़दों ओथे कुमा माशकी नादा उस चौपड़ी विच रहन वड़ा बंदा बापस आया ता उसने माता जी नूँ सवाल कीता के ओ कौन ने ते होण कार्ण उन्हानू रुकना पैगया फिर कुमा माशकी ने माता जी नूँ खाने वारे पुच्चया ता उस तों बाद जोदों माता जी ने कहा के उन्हान ने हले तक कुझ नहीं खादा ता कुमा माशकी पेंड दी ही एक नेक देल और त पंडतनी लक्षमी गोल पहुं बाद जाद्याँ दे समेथ उस चौंपडी वेचराथ कटी ते उस रात कुमा माशकी ने इनी थंड वेच माता जुजरक ओर जी ते उन्हाना दे लालांदी खातर चौंपडी दे बाहर रात जी एक पासे जिते इनी थंड सी उपर दी बच्च्यां दे कपड़े भी बिज जुके सान ते रास्ते वेचे तोर-तोर के ओहो ठाक गे चूर हो जुके सान जिस कार्ण छोटी उमर होन कार्ण बच्चे ता सौंगे प्रांतु माता गुजरक और जी ने एही चिंता दे वेच रात लंगाई के ओहो अग्गे किते जान गे उनना ने अग्गे की कार्णा है ते किमे ओहो गुरु पात्षा दे कोल पहुंचन गे ए सोचां सोच दे होई पूरी रात लंग गई इस सत पोधी रात सी जोदो महला वेच ते माखमली कपडे पैनर वाले सहव जादे आज चौंपडी विच रात कटनी मजबूर सान ते जिते पूरी दुनिया ओना दे खिलाफ होई सी ओथे कुम्मा माश की वर्गे नेक देल इंसान विसान जिन्ना ने माता गुजरकार जी ते उन्ना दे दो छोटे सहव जाद्यां दी खातर पूरी रात ठंड दे वेच गुजारी ते सहव जाद्यानू चौंपडी दे अंदर सोन दी इजाजित दिती सत पोधी ओ रात माता गुजरकार ते सहव जाद्याने कुम्मा माश की दी चौंपडी वेच बतीत की ती अठ पोधी स्वेर शुरू होई ता माता ते सहव जाद्यान दे लई लक्षमी पंडतनी फेर तो प्रशादा तयार करके लेके आई ते नाल ही एक गश्डी दे कुछ कपड़े भी लेके आई पामे के आर्थिक पखों हो बहुत गरीब सी प्रांतु फेर भी सचे मनों सहव जाद्यान दे माता गुजरकार जी दी मदद करना चौंदी सी इसलिए जेहो जेहे भी कपड़े उस तो सरे वे बच्चियान दे लेई गठडी वन के ले आई मा गुजरकार जी थे छोटे सहव जाद्यान उस पंडितनी ने परशादाश काया थे एतिया आसवेच दार जये के जदो सवेर होई ता सवेर दे समय तक चारे पासे एक अलफैल चुकी सी के कुमा माश की दी चौंपडी वीच गुरू सहव जी दी माता जी ते उनना दे दो बच्चयाने रात कटी है सहव जाद्या ते माता गुजरकार जी दी ए खवर जदो पापी गंगू बमन दे कना ता के गाल पहुंची ए खवर उसनू मिली ता के हाज अन्दा है के ओ वी उस समय उसे ही पेंड विच मजूद सी ते तुरांत ही ओ वी उनना नू देखन लई उथे आ पहुंची आ ते आस विच दार जाये के जदो माता गुजरकार जी ने गंगू पंडतनू अपनी अखाने समने देख्या ता उनना दे माननू कोज राहत महसूस होई क्योंकि गंगू पंडतनू माता गुजरकार जी पली पांती पहचान देसा न क्योंकि कोई समा स जोदो गंगु गुरु गोविन सेंग जी दे नांधपुर किले वेच रसोये दा कम संबाल दासी ते गंगु पंडत शुरू तो ही बहुत लालची स्वादा इनसान सी जिस कार्ण उस दियां गल्त हरकता दे कार्ण उसनु नांधपुर सहव दे उस नोकरी तो हटा दता ग्य प्रांतु होण माता गुजर कौर जी ए समझ दे सान के होण शैदो गंगु पंडत दे राही अपने पुत्तर गुरु गोविन सेंग जी ताक जल्दी ही पहुंच जानगे जदो लक्ष्मी पंडतनी माता गुजर कौर जी ली प्रशादा लेके आई सी ता उस तो माता जी ने कपड़ियां दी गठड़ी वी लेंदे होए उस वेच अपने नाल्लियां दियां मोरां वी गठड़ी वेची संभाड लियां सान जदो उथो विदा लेंड लगे ता माता जी ने लक्ष्मी पंडतनी नू ता नवादे तोर ते एक मोहर दे दती ते फिर उस तो बाद कुमा माश्की नू भी रात कटन दे बदले वेच जदो उनना ने एक मोहर दती ता कुमा माश्की ने हाथ जोड के माता गुजर कौर जीनू मना किता प्रांतू माता गुजरकौर जीने फेर भी तानवाद देता और ते कुमा माशकी नू सोने दी मोहर दती। ए सब देह के ही गंगू पापी दा मान उसे वाक्त ही ओथे डोल गया ते सोचन लगा सी के माता गुजरकौर जीने कोल जो गठडी है उस विच पता नी किना कता न होवेगा किन्या को मोहरा होन गया। इन वो अनगे के ओहो माता गुजरकौर जी ते छोटे सहब जाद्यानू गुरु गोविंद सिंग सहब जी तक पहुंचा देन। जदों सारसा नदी देक नारे ते बिचोडा होया ता गुरु पात्षा ने एए अदेश दिता सी के उन्ना नू सारे सिखा ते परवारा नू रोपड़ दे रस्ते ते पहुंचन दा अदेश दिता क्योंकि उथे ही कोटला नहेंग खा एक मुसल्मान दी हवेली सी जिते ओ गुरु पात्षा ने एही सोच के सारे नू देश दिता क्यों हो रोपड़ दे रिलाग के वालनू कूच कारनू कोटला नहेंग खा दी हवेली सिखा दे लई एक जहा सुरख्यत टिकारना सी जिते ओ कोज समा ठहर के अग्गे वालनू कूच कारन वारे सोच सक दे सान। ते एही सुरख्यत टकाने वारे सोच दे होए माता गुजर कार जी ने गंगुनू किहा के उन्ना ने रोपड़ वाले रास्ते वालनू जाना है। गंगुनू इस तरह लग रहा सी के उस वेच पता नी किना का खजानना माता गुजर कार जी ने रख्या होया है। इसलिए वो किसे भी हालत वेच उसनू खथे आउना चांदा सी। गंगुनू पापी दी नेगा सिर्फ उस गठड़ी तक ही सीमत सी। जेकर गुरु गोविंद सिंग सहब जी तक हो सहब जादियां ते माता गुजर कार जी नू सही सलामत पहंचा दन्दा। तब पता नहीं गुरु गोविंद सिंग सहब जी ने गंगु तो खोशो के उसनू किन्ना कु माला माल कार देना सी। प्रांतु गंगु पापी दे मान वेचता सिर्फ बेई मानी ते लाल चही परया होया सी। गंगु अपनियां बेई मानीयां दे चाल दे ही माता गुजर कार जी ते छोटे सहब जादियां नू रोपड़ दे विलकुल नजीक पहंचके फेर तो बापस मड़ पया। सहब जादियां ते माता गुजर कार जी ने गंगु दे नाल उस दे पिछे पिछे तोर दे होय ते कीती। शाम दा समासी जोदों ओहो इन लंबा रास्ता ते कार्णतों बाद काए न और ना दे एक पिंड विच पहंचे। उस जगा ते रूके जित्ते एक तलाव बनेया होया सी ते पारी पारी द्राख्त भी उस तलाव दे कनारे लगे होय सान उस द्राख्त दे हेठां ओहो माता गुजर कार जी ते सहब जादिया नू रूकन दे लई कैंदा है। जेकर गंगू चोंदा ता काए न और देस्तान ते रूकन दी जाए उपने पेंड अपने कार न नू लजा सकता सी क्योंकि काए न और तो उस दा पेंड महज 4-5 किलो मिटर दी दूरी ते ही सीस्ता। इन नंबा रास्ताता है कान तो बाद सहेडी अपने कार न लजा के गंगू ने ओना नू इनी ठंड वेचे तलाव दे कना रे द्राक्त हे था रात कटन देली मजबूर कीता। परवंद करके ले आवेगा। पेंड सहेडी विखे गया ते अपनी माता नू केहा के उसने परशादा लेके जाना है माता गुजरक और ते उनना दे पोत्रयां दे लेई। ते उस दे मान वेचे इनी बेई मानी सी ते आशकार लेख देहान के उसने अपनी मानू केहा के उहो उनना दे खाने विज जहर पादेवे। क्योंकि गंगु ए बचार बना रहा सी के जहरीला खाना खाके सहब जादे ते माता गुजरक और जादा बेहोश हो जानगे जान फिर खत्म हो जानगे ते इस तो वाद खजानना उसरे हाथ लग जावेगा। पर गंगु पापी दी माने जहा पाप कारण तो गंगु नू बरजया ते उनना ने ए भी कहा के उहो अपने हती जहा पाप कदे नहीं कारण गे। ते फिर परशादा त्यार करा के गंगु जदों कई कांटे आवाद माता गुजरक और जी कोड़े पहुंचे आता उसने कह के बाहर दा महौल बहुत खराव है तुसी ए परशादा शाकलो ते अजनी रात एथे ही कटनी पवेगी। गंगु पंडत दे द्वराले अंदा गया परशादा माता गुजरक और जी ने आप भी शक्या ते नाढ ही अपने पोत्रयानू भी शकाया। इननी जादा ठंड आस्ता तै कार्ण दे कान सहब जादे ठक चुके सांते परशादा शकन तो बाद ओहो अपनी दादी माधी बुकल दे विच सोंगे। पर माता जी ने उथे पूरी रात बैठ के ही बतीत कीती। जोना दे कोल गंगु वी एसे डीक वेच ही पैरा दे रहा सी के कदो माता गु गुजरक और जी सुते ते ना ही गंगुरू मौका मिलेया ओ खजाना हथे ओन दे लेई। क्योंकि गंगु खाने विच जहरता नहीं सी पास सकया प्रांतू ओहो ए सोच रहा सी के जदो माता गुजरक और जी सोंगे ता तलाव दे कनारे बने होए द्राकता थले जदो क्योंकि उसनों लग रहा सी के जेकर माता गुजरक और जी ते सहब जादिया नू तलाव जितक का दे देवेगा ता किसे नू कुझ नी पता लगेगा के सोटे सहब जादिया ते माता गुजरक और जी नाल की बाप रहा आठ पो दी रात दे ओ खीर ले पहर जाके गंगु पंडे तो खोद सौंजान दा है तो जदो सवेर हुन दी है ता उस दी आख खोल दी है ते अपने आप ते बहुत पश्टाओं दा के ओ क्यों सुता शायद माता गुजरक और जी भी उस समय सो गए हुण जदो उसनों नीन दा गई सी ए साब सोच दे हुए मान्च पश्टा दा होया फिर माता गुजरक और जी नुँ कहन दा है के मेनू ता रात दे हने रे विच पताई नी लगा के मेरा पेंड़ता एथो चार पंच किलो मिटर दी दूरी ते ही है होणो एब चार बना रहे हा सी के करे लिजा के उनना दा एख जाना लोट लवांगा ते माता गंगु हले भी उननू रास्ते वेच ही लुटन दा प्लैन बना रहा सी जिस कानकार हले भी लेके ना गया रास्ते वेच ओ हो माता जी नुँ ते सहव जाद्यानू एक कुटिया ने नस्दीक छड के चला गया ते उनननू ए बहान ना लाया के ओहु अग्गे दा रस्ता द अध्याल वे उसनू सहव जाद्यां ते माता गुजर का और जी नाल कोई लगाव नहीं सी। लई एमें ही आ गए फिर उसने माता गुजरक और जी नू पुछिया के उनना ने परशादा शकना है ते पेंड दे बिच्चों जाके कारकार तो परशादा इकठा कारके सहव जा दिया ते माता गुजरक और जी नू ले आके परशादा शकाया परशादा शकन तो बाद माता गुजरकौर जी बच्चियां समेत गंगू दा इंतजार का रहे सान ते नौपो दा ओहो देन ते रात दा कुझ समा माता गुजरकौर जी ने उस कुटिया विखे बिताया अज ओथे उस कुटिया वाली था ते एमा सहव गुर्दवरा शिशोवित है उस रात काफी समा लंग देन ही हाल आता दे वारे जाईजा लेंदे होए जानकारी लेंदे होए ही बीत गया ते होण तुसी मेरे नाण मेरे कार चलो नौपो दी रात अखीर गंगू उन्नानू अपने कार ले ही गया ते अपने कार ले आके उन्नानू सोन देले बिश्तर दिता जित्थे एक पासे माता गुजर कौर जी ने बाबा जोरावर सेंग जी ते दूसरे पासे बाबा फते सेंग जी नू अपने बुकड़ देवेच लंदे होए ओहो रात नू बेफिकर होके सौंगे क्योंकि ओहो उत्थे अपने आपने अपनू स्रख्यत महसूस का रहे सान पामे के दूजे पासे गंगु दे मानवेच हले भी बेईमनी चल रही सी जयों ही गंगु नू मौका मिलेया रात नू उसने माता गुजर कौर जी उपर निगा रखी ते जोदो ओ सौंगे ते उनना दी मोरावाडी पोटली चुकी ते उसनू चोरी करके लकोन दे लेई चला गया एथे एग अलवी दसन जोग है के जिस जगा ते गंगु ने मौरावाडी गुर्जी चुपाई सी उस था ते अज गुर्दवरा सहब सशोवित है क्योंकि एही मौरावाडी गुर्जी जो उसने लालच विच आके उथे चुपाई सी एही उस दी मौत दा कार्ण बनी सी त खाँ ते माता गुजर्क और जी ते छोटे सहब जा ते अनल सबंधत होन दे कार्ण अज भी उथे गुर्दवरा सहब शुशोवित हन ते आस्विच दारजय के जदो गंगु पंडत दे नाल सहब जा देते माता गुजर्क और जी उसरे कार पहुंचे ता गंगु ने उनना नूँ खाण दे लई खाणा देता वो इनना कटिया खाणा सी के ओ खाण दे लाइक नहीं सी फेर भी उसने इनने छोटे वच्चे नूँ जहाँ खाणा दता एज देह के माता गुजर्क और जी ने गंगु नूँ एक एक खाणा बापस कार दता के एक खाणा बच्चे नहीं खाण गे जेकर कुछ खाण नूँ देना ही है ता सोने दी एक मोहर ले जा ते बाहर तो कुछ खरीद के ले जो कुछ भी तेनू खाण दे लाइक मिलदा है ते आसकार लेख दे हान के सोने दी मोहर लेके गंगू बारों सहब जादियां देले पताश्य खरीद के लिए उदा है ते छोटे सहब जादिया नो पताश्य खवाद ते जान दे हान उस्तों बाद माता गुजरक और जी दी बुकल वेचो सौन जान दे हान एथे भी दसन जोग है के माता गुजरक और जी ते उस दे परवार ने कदे भी किसे दा अहसान नहीं सी रखया जदो गंगू उन्हान अपने कार लेके आ रहा सी ता ओधों भी उन्हान ने गंगू दे अहसाना दा मोलच काया ते उसनों सोने दिया मोरा अधितियां रात भी तण तो बाद जदो अगली स्वेर माता गुजरक और जी उठे ता देख्या के कप्डेयां वाली पोटली विज कप्डे ता सान प्रांतू मुहरा वाली खुर्जी गैब सी उन्हान ने सहिज सवाही गंगू नों पुछया के चंगा किता तो मुहरा वाली इसलिए उसने बाहर करतों आके रोडा पना शुरू कर देता के एक पासे ता तहां नुरात कटन देली छात दिती एहसान मनन दी बजाए मेरे उपर अलजाम लगा रहे हूं। कि ते सहब जादियां दी जिन्दगी दे उपर कोई खत्रा ना आजावे। कि दो माने मेलके मरिंडे कोतवली शकैत दर्ज करवादती। मरिंडे कोतवली दे दो कोतवल जाननी खां ते माननी खां जोके पहला ही बजीर खां दे चमचे सन। अग्ये ओवी लालचना परे हुए गुरू पात्षा दे लाला नू मुसल्मान बणा के बजीर खां दे सामने पेश कारंद वारे सोच रहे सन। आके ओवी माला माल हो जान। अतियास विच दार्ज है के मुरिंडे कोतवली तो थोड़ा रस्ता पिछे ओनना नू बोरियां विचों कड के अग्ये दा रस्ता तंग होन दे कार्ण जिंजीरा विच जकड़े होयान। जिंजीरा विच जकड़े होय सहवजादे ते हत विच हत कड़ियां लग्यां होन कार्ण उनना दा पार इनना जादा सी जिसनू सहवजादे बरदाश्त नहीं कार सकते सन। इस दे कार्ण नहीं उनना दे हत्था दे पैरा दे विचों जाखम होन कारके खून रेस रहा सी ते उनना दे पिछे पिछे माता गुजर को और जीवी चल रहे सन। दस बोधी रात नू मुरिंडे कोतवाली पॉंचन तो बाद बजीर खां सरहंदिये नू खवर पंचादिती जांदी है के उनना ने सहवजादे नू गृफतार कार लिया है। ए खवर मेंड तो बाद बजीर खां नू इस खवर उपर जकी नहीं सी हो रहा क्योंकि आठ पोधी रात नू जदो चमकारदा जद होया ता गुरू पातशा गुरू गोविंड सेंग जी मुगल फॉजा नू चाकमा दे के चमकारदी गड़ी छड़ के अग्गे वालनू वाद चुके सान। ते मुगल फॉजा ए सोच के जैशन मना रही हैं सान के ओना ने ता काफर गुरू गोविंड सेंग जी नू खतम कर देता है क्योंकि ओहो गुरू गोविंड सेंग सहब जी नू काफर बलाओं दे सान। पर बाद वेच जदो उना नू पता लगा कि किस तरह गुरू गोविंड सेंग जी ने उना नू चाकमा दिता है ते ओह अग्गे वालनू वाद गय हैं ते जिसनू उना ने खतम कीता है ओह गुरू गोविंड सेंग जी दा कोई सेंग सी। इस कार्ण बजीर खान एक गुसे दा पारा सिखरां उतते सी जोदो उसनू एक खबर मिली ता हो तसली करना चांदा सी के की वाके ही ओहो गुरू गोविंड सेंग जी दे सहब जादे सान। बजीर खाने पली पांती जान दा सी के उसली बनाई होई हर चाल ना कामजाब हो रही सी इस कार्ण होनों तसली कारना चांदा सी ते उसने ए देस पे जया के दास पोधी रात खातम हुंदे सार ही ग्यारा पोधी सुवेर नू सहब जादे सरहांद पॉंचने चाई दे हन। दास पोधी ओ रात सहवजाद्याने मुरिंडे कोत वाली विखे बतीत कीती जित्थे उन्हानू बहुत ज़्यादात सदद दिते गए क्योंकि उन्हादी पहली कोशिश एही सी के सहवजाद्यानू एथों ही मुसल्मान बणा के सरहांद लेके जामागे जिसकान बजीद मुस्विकार कारलन ते मुरिंडे कोत वाली विखे उन्हादे नाल की कोश होया ते अग्गे सरहांदल जान तो बाद उथे किमे किमे उन्हानू तुसी है देते गए फिर किमे शहिद्धी होई इस दा पूरा तयास तुसी सौन साकते हो जिस वीडियो दा लेंक आसी डिस्क किस तरह माता गुजर कार जी छोटे सहव जादियां समेत प्रवारतों बिछड गए ते मुरिंडे कोत वाली तक पहुंचन दा उन्हादा सफर किनना दादनाक ते मसीवतां पर या रहा ते जिस जगा ते उन्हानू मुरिंडे कोत वाली पहुंचाया गया उथे वी आज ग अज भी गुर्दवरा सहव शशोविधान सहव जादियां नूच कौन वाले खोद खातम हो गए प्रांतू ओहो ना ता सिखत आरमनू खातम कार सके ते ना ही सहव जादियां नूच का सके इस तरह छोटी उमर वेच ही सहव जादियां ने सिखत आरम देले जो लशानी शहा कीते जानगे अत्या आस दास्दियां कोई भी पलचक हो गई हो वे ता काल पूर्ख वाहिगुरु प्रामातमा माफकार्न जेकर वीडियो चंगी लगी हो वे ता आपने बिचार दास्दे होए वाहिगुरु लेहके हाजरी जरूर लगवाओ वीडियो सोन देले इसारी ही स अंगे तदा बहुत बहुत ता नवाद वाहिगुरु जी का खाल सा वाहिगुरु जी की फते